सब्सक्राइब करे हमारे चानल को और बराबर वाली घंटी को भी दबाए हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए क्या आपका Android Mobile कहीख हो गया या चोरी हो गया है तो घबराइए नहीं इस तरह से मिल जाएगा आपका Android Mobile Phone आज कल स्मार्टफोन लोगों की जिन्दिगी का एहम हिस्सा बन चका है, ज्यादा तर लोग अपना समय मोबाइल फोन के साथ बिटाते हैं, लेकिन अगर स्मार्टफोन खो जाए या फिर चोरी हो जाए तो जिन्दिगी बेरंग सी लगने लगती है, बिना आपके तो उसमें पड़े डेटा फोटो या और कोई पसनल डेटा की चिंता सताने लगती है, अगर आपके पास आपल आफोन है तो उसमें Find My Phone फीचर मौजूद है, तो वहीं अगर अगर इंडूइड स्मार्टफोन है तो उसमें Find A Phone का फीचर आता है, जहाँ जहाँ आपके यह features उन जगों को track कर लेता है जो Google में store हो जाते हैं तो हम आपको बताएंगे कि Google Maps की मदद से आप स्मार्टफोन की location का पता कैसे लगा सकते हैं लेकिन location को track करने के लिए आपको कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा Google Maps की मदद से गुम हुए Android स्मार्टफोन को ढूनने के लिए सबसे पहले तो आपके पास एक ऐसा mobile, laptop या computer होना चाहिए जिसमें internet connectivity हो इसके अलावा जो Gmail ID अपने उस mobile में डाल रखी थी उसका आपको Gmail account ID और password याद होना चाहिए आईए आपको बताते हैं वो जरूरी स्टेप्स जो आपको follow करने हैं सबसे पहले Google पर www.maps.google.co.in टाइप करें इसके बाद Google Maps खुल जाएगा यहाँ आपको वो Google ID डालनी है जो आपके गुंगुए स्मार्टफोन से लिंक थी ID साइन इन होने के बाद उपर दाहिनी तरफ तीन डॉट दिखाई देंगे उन पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आपको यह टाइम लाइन ओप्शन अजर आएगा यह टाइम लाइन विकल्प को चुनने के बाद आपको वो साल मैना और दिन डालना होगा जिस दिन की आप लोकेशन हिस्ट्री देखना चाहते हैं सभी जानकारी दरज करने के बाद आपकी लोकेशन हिस्ट्री आपके मोबाइल पर समय के साथ दिखाई दीगी आप चाहे तो इस फीचर को किजी भी Android फोन में मौजूद Google Maps में इस्तमाल कर सकते हैं पस Google Maps में वही ID आपको साइन इन करनी है जो आपके मोबाइल से लिंक थी इस फीचर को सभी हांटसेट में इस्तमाल करने का तरीका भी एक समान है यह फीचर तभी सही से काम करता है जब आपका मोबाइल और उसमें मौजूद लोकेशन सर्वस फीचर अन हो अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लायक और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेर करें धन्यवाद